फ्रेंड्स, Rakshabandhan का त्यौहार भाई और बहनों के प्रेम का बंधन है। इसमें भाई और बहन के प्रेम को दर्शाया जाता है। लेकिन आज हम पंडित जी से जानेंगे कि जिस तरीके से रक्षा सूत्र हमारे लिए इतना खास होता है, बहनों का भाई के लिए इतना खास पवित्र रिश्ता होता है और रक्षा सूत्र की भी उतनी ही इंपॉर्टेंस होती है। आज हम पंडित जी से जानेंगे कि जो तिलक है वो किस तरीके से हम अपने भाइयों को कर सकते हैं जो उनके सौभाग्य को जगाए। पंडित जी, जितनी रक्षा सूत्र की इंपॉर्टेंस होती है उतनी ही तिलक की इंपॉर्टेंस होती है।
बिल्कुल, बेशक बेशक।
तो आज हम पंडित जी आपसे यही जानना चाहते हैं कि बहनें भाई को राशि अनुसार किस तरीके से तिलक करें, कौन सा तिलक करें कि उनका जो सौभाग्य है हमेशा चमकता रहे।
देखिए, सबसे पहले तो ये समझाना चाहूंगा तिलक की महत्वता क्या है और तिलक है क्या।
जी।
तिलक मूलतः आपके आज्ञा चक्र पर एक कवरेज है। ये जो तिलक लगता है बेसिकली ये आज्ञा चक्र पे लगता है और इसे हम अपना तीसरा नेत्र कहते हैं।
जी।
रक्षा वो ही कर सकता है जिसके पास खुद में एनर्जी हो। शक्तिविहीन भाई क्या बहनों की रक्षा करेंगे?
जी।
आपने देखा होगा हमारी संस्कृति के अंदर जब भी कभी युद्ध पर लोग जा रहे होते तो मूलतः क्या करती हैं महिलाएं, चाहे वो वाइफ्स हों, चाहे वो बहनें हों, चाहे माताएं हों, वो तिलक निकालती हैं अपने हस्बैंड्स को, अपने भाइयों को, और साथ ब साथ के अंदर रक्षा सूत्र बांधती हैं, यानी कि ये डोरी। आजकल बहुत फैशनेबल राखियां हो गई हैं, लेकिन राखी मूलतः अगर वो सूत से नहीं बनी हुई है तो वो रक्षा कर ही नहीं सकती।
जी।
इसलिए इस दिन कच्चे सूत का महत्व है। जो सूत जो आपके यज्ञोपवीत में होता है वही सूत माना गया है, और सूत शब्द से ही सुत बना है, आपकी फॉरवर्डिंग करने वाला। उतना ही महत्व जितना रक्षा सूत्र का है उतना ही महत्व तिलक का है। और मूलतः तिलक है आपको ऊर्जावान बनाने के लिए, तिलक है आपके आज्ञा चक्र को जागृत करने के लिए, ताकि आप आज्ञा दे सकें और ले सकें। इसका मूल उद्देश्य है तिलक का। समझना होगा बात।
तो पंडित जी, बात करें जैसे हम राखी की, उस दिन तिलक का विशेष महत्व होता है, लेकिन उसका हमारे जीवन पर, मतलब जिसको हम तिलक लगाते हैं उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, क्यों महत्वता है इसकी?
बिल्कुल। देखिए, अगर हम ज्योतिषीय दृष्टिकोण से बात करें नेहा, तो सभी दर्शकों को मैं बताना चाहूंगा कि हम अपने भाई की अगर बात कर रहे हैं, क्योंकि Rakshabandhan है, हर जीवन में हर रिश्ते का अपना एक अलग चार्ट है, लेकिन बांधव जिसे कहते हैं बंधु चार्ट, वो कुंडली के तीसरे भाव से देखा जाता है।
जी। जी।
तीसरे भाव से आपका पराक्रम भी देखा जाता है, तीसरे भाई भाव से छोटे भाई बहन भी देखे जाते हैं, तीसरे भाव से आपकी बदनामी भी देखी जाती है कि आप कितना फेमस होंगे या कितने बदनाम होंगे।
जी।
ये तीन एस्पेक्ट इसी भाव से। और आपका पराक्रम, आपका नाम का डंका कितना बजता है सोसाइटी में, आपके नाम की वेटेज कितनी है। जैसे आपने देखा होगा कई जगह लिखा हुआ होता है नगर सेठ, बहुत दानी लोग।
जी।
क्या होता है, पॉलिटिशियंस क्यों आगे बढ़ते हैं? क्योंकि उनका नाम चलता है।
जी।
तो तीसरा भाव तो यह है तिलक का भाव, और ऐसा तिलक किया जाए जिससे आपका आज्ञा चक्र एक्टिवेटेड हो। आप उसको तिलक करें जो आपका सारथी हो, या उसको तिलक करें जो आपके लिए कार्य कर रहा है। जैसे विशिष्ट तौर पर इस दिन यजमान अपने ब्राह्मण का या अपने पुरोहित का तिलक करते हैं।
जी।
इस दिन बहनें अपने भाई का तिलक करती हैं, क्योंकि आपका वो कार्यवाहक है। भाई का काम है बहन की रक्षा करना, तो इसलिए वो आपके लिए काम कर रहा है। तिलक आप उसे करते हैं जो आपके काम आता है। जैसे आपने देखा होगा, बोलना नहीं चाहिए, ये एक गलत वे से फॉरवर्डिंग हो जाएगी। जैसे बकरे को भी काटने से पहले लोग कई उसको तिलक करते हैं, उसका काम क्या होता है?
जी।
क्योंकि वो बलिदान की राह में जा रहा है। नारियल फोड़ने से भी पहले आप तिलक लगाते हैं नारियल पर, उसका कारण क्या है? उसका कारण है उसमें अग्नि को उत्पन्न कर देना।
जी।
तो संपूर्णता से एक बात और बता दूं, ये उंगली से अगर, अगर तिलक किया जाता है तो खुद को किया जाता है, फर्स्ट फिंगर। अगर दूस, दूसरी उंगली से तिलक किया जाता है तो ये पितरों को संबोधित है।
जी।
अगर हम इन दोनों को इस उंगली से अगर हम तिलक करते हैं तो हम किसी को भी तिलक कर सकते हैं, लेकिन जब इन दो का प्रयोग किया जाता है तो ये देवतुल्य हो जाता है। जब भी आपने देखा होगा आप रोली से तिलक करते हैं तो इस उंगली से तिलक दे करके इससे उसको ऊपर उठा देते हैं अंगूठे से, तो यह है अग्नि का सूत्र, इन दोनों का मिलना। इस बात का ध्यान रखा जाए। इसलिए अगर आप भाई को भी तिलक करती हैं या भाई अपनी बहनों को तिलक करते हैं तो इस उंगली का प्रयोग किया जाता है जिसे हम अनामिका कहते हैं, जिसे इंग्लिश में रिंग फिंगर कहा जाता है।
जी।
ये अंगुली जो है ये इस्तेमाल की जाती है तिलक करने के लिए, क्योंकि सूर्य और मंगल पराक्रम की उंगली है।
तो इन शॉर्ट पंडित जी, इससे तिलक करके अंगूठे से हाइट दी जाती है।
अंगूठे से उसे अग्नि का स्वरूप दिया जाता है।
जी।
तिलक के भी अलग अलग फॉर्मेट होते हैं, आपने देखा होगा विष्णु तिलक जो होते हैं वो यू बनाए हुए होते हैं।
तो पंडित जी, राशि अनुसार किस तरीके से तिलक किया जाए ये हमारे व्यूअर्स के लिए बता दीजिए।
देखिए वैसे सभी लोग जितने भी लोग हैं रोली से तिलक करें इस दिन तो बहुत अच्छा है, लाल तिलक जिसे अपन कहते हैं।
जी।
साथ में चावल का प्रयोग जरूर करें, वो क्योंकि शुभता का प्रतीक होता है। अब चलिए राशि अनुसार जान लेते हैं कि किस राशि वाले के लिए अपनी बहनों के लिए कौन सा तिलक करना सर्वश्रेष्ठ रहता है। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि वाले अगर अपने भाई या बहन को अगर तिलक करें तो गोलोचन से करें। वृष राशि वाले अगर तिलक करें अपने भाई और बहन को तो चंदन से करें। मिथुन राशि वाले अगर तिलक करते हैं अपने भाई या बहन को तो रोली से, जिसे हम कुमकुम कहते हैं, उससे तिलक करें। बात करते हैं चौथी राशि कर्क की।
कर्क राशि वाले गोलोचन से तिलक करें अपने भाई और बहन को। बात करते हैं पांचवी राशि सिंह की। सिंह राशि वाले विशेषतर गुलाल से तिलक करें या सफेद चंदन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अर्थात इस दिन अबीर से भी तिलक किया जा सकता है विशिष्ट सिंह राशि वालों के लिए। बात करते हैं छठी राशि कन्या की। कन्या राशि वाले सिंदूर से, ऑरेंज कलर वाले सिंदूर से भाई और बहन को तिलक करें। सातवीं राशि तुला की बात करेंगे। तुला राशि वाले पीले चंदन से अपने भाई और बहन को तिलक करें। वृश्चिक राशि वाले मूलतः इस दिन कस्तूरी से तिलक कर सकते हैं। नवी राशि धनु की बात करते हैं, वो भी काजल से या कस्तूरी से तिलक कर सकते हैं। दसवीं राशि बात करते हैं मकर की। मकर राशि वाले भी अपने और भाई और बहन को हल्दी से या केसर से तिलक कर सकते हैं या पीले चंदन से तिलक कर सकते हैं। बात करते हैं ग्यारहवीं राशि कुंभ की। कुंभ राशि वाले सिंदूर से या लाल चंदन से, रक्त चंदन से तिलक कर सकते हैं। बात करते हैं बारहवीं राशि मीन की। मीन राशि वाले विशेष तौर पर इस दिन अबीर से तिलक कर सकते हैं।
धन्यवाद पंडित जी।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।